केएमसी कैंसर संस्थान, KMC health city, Baghpat road, Meerut, उत्तरी भारत का आधुनिकतम एवं अत्यंत सुरक्षित रोबोटिक रेडियोथेरेपी वाइटल बीम, जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सही व सुरक्षित है। रैपिड आर्क से सुसज्जित संस्थान 24 इंटू सेवन हर प्रकार के कैंसर के ऑपरेशन, कीमोथेरेपी और प्रत्येक प्रकार की रेडियोथेरेपी व रेडियो सर्जरी उपलब्ध है। कैंसर को पहचानने के लिए आधुनिकतम पेट सीटी उचित शुल्क पर उपलब्ध है। यूपी के आजमगढ़ के चिल्ड्रन गर्ल्स स्कूल में हुई घटना के बाद प्रधानाचार्य व शिक्षक की गिरफ्तारी के विरोध में आज 8 अगस्त को यूपी के सभी निजी स्कूल बंद रहे। उत्तर प्रदेश के सभी निजी स्कूल संगठन की ओर से यह फैसला लिया गया है। इस क्रम में आज मेरठ में भी सभी स्कूल बंद रहे। स्कूल संगठनों से जुड़े लोगों ने आज मेरठ जिलाधिकारी को एक ज्ञापन देते हुए आजमगढ़ में हुई गिरफ्तारी पर नाराजगी जाहिर की है। जिलाधिकारी को ज्ञापन देने के बाद संगठन पदाधिकारियों ने मीडिया से यह कहा।
अ, मैं Rahul Kesarwani, president Meerut Sahodaya schools complex, founder and secretary of Confederation of Independent Schools. Confederation UP के 23 डिस्ट्रिक्ट में काम करती है और 1300 सीबीएसई और आईसीएसई स्कूल्स हमारे मेंबर हैं। अ, आज 8 अगस्त 2023 को हमने एक बंद का आह्वान किया है जिसमें यूपी के सारे सीबीएसई, आईसीएसई और यूपी बोर्ड के भी स्कूल्स क्लोज़ हैं। ये बंद इसलिए आह्वान किया गया है क्योंकि आज़मगढ़ में एक बहुत दुखद घटना हुई थी जिसमें एक छात्रा ने मोबाइल उसके बैग से मिला था और उसके बैग से मिलने पे टीचर ने उसकी उसके बारे में पेरेंट्स को इन्फॉर्मेशन दी और पेरेंट्स को जब इन्फॉर्मेशन दी, जब तक पेरेंट्स आते उसी ड्यूरेशन में छात्रा ने तीसरी मंजिल पे जाकर छलांग लगा ली और अनफॉर्चुनेटली उस छात्रा की डेथ हो गई। ये एक सुसाइड अटेम्प्ट था और हम उस पूरे परिवार के साथ संवेदनाएं रखते हैं। हम ईश्वर से ये भी प्रार्थना करते हैं कि उस छात्रा की आत्मा को शांति दे। मगर इस प्रकरण में पुलिस ने तुरंत प्रिंसिपल के खिलाफ और क्लास टीचर के खिलाफ एक एफआईआर दायर करी और एफआईआर के तहत उनको अरेस्ट कर लिया गया। तो अरेस्ट जो हुआ है वो बिना इन्वेस्टिगेशन के हुआ है। टीचर और प्रिंसिपल जो हैं वो अपना रूटीन जॉब कर रहे थे, वो अपना रूटीन काम कर रहे थे, वो कोई किसी तरह का मानसिक दबाव नहीं। ये हम लोग रोज़ करते हैं, हमारा काम ही करेक्शन करना है, हमारा काम बच्चों को सुधारना है, हमारा काम बच्चों को नॉलेज देना है, गाइड करना है। अगर वो कोई मिस्टेक कर रहे हैं तो उसको उसके बारे में बच्चों को सही जानकारी देना है और उनके अंदर करेक्शन करना है।
अब सर आपने आश्वासन इन लोगों को ज्ञापन दिया, अगर अब आपकी मांग नहीं पूरी होती तो फिर आगे क्या?
देखिए, ये पूरे यूपी की डिफरेंट एसोसिएशंस का एक कंबाइंड फैसला है कि आज सांकेतिक बंद किया जाएगा। इस बारे में किसी भी तरह की कोई चर्चा नहीं हुई है कि अगर हमारी बातें नहीं मानी गई तो हम क्या आगे बंद को कंटिन्यू रखेंगे, इस बारे में कोई चर्चा नहीं है।
पहली बात, हम लोग कल विजय किरण आनंद जी, जो कि डायरेक्टर जनरल ऑफ एजुकेशन हैं, उनसे मुलाकात करके आए थे। वो पूरे यूपी में किसी भी क्लास की शिक्षा हो वो उन्हीं के डिपार्टमेंट के माध्यम से होती है। परसों हम लोग संजय प्रसाद जी से मिल के आए थे, जो कि चीफ सेक्रेटरी यूपी गवर्नमेंट हैं, उनसे भी हमारी मुलाकात हुई है। जो चर्चा हुई है उसमें यह है कि स्कूलों के लिए एक एसओपी या गाइडलाइंस या एक एक्ट का फॉर्मेशन किया जाएगा, जिसमें स्कूल के सारे stake holders, management, principal, teachers और स्टाफ मेंबर्स सबके हितों की सुरक्षा की जाएगी। हम ये नहीं कह रहे कि एफआईआर ना हो, हम ये कह रहे हैं कि जो भी कार्रवाई हो पुलिस की वो एक जांच के बाद हो। अगर जांच में कोई दोषी पाया जाए तो तो कार्रवाई की जाए, अगर जांच में कोई दोषी नहीं पाया जाता है तो इमीडिएट अरेस्ट नहीं होना चाहिए। इससे हम लोग अपने मन से पढ़ाते हैं, तनख्वाह सब लोग इसलिए लेते हैं क्योंकि आज के सामाजिक ज़रूरतें हैं, मगर हम लोग अपने दिल से पढ़ाते हैं। एजुकेशन में काम ही हमारा सिखाना है, अगर हम सिखाएंगे नहीं तो कैसे होगा।
ठीक है ना?
ये बेहद गलत है, दुखद है। और एक ये जो आपस में हमारी जो शिक्षा है वो संबंधों का और संस्कारों का ताना बाना है, जिसे तोड़ने की पूरी कोशिश की जा रही है। और हम ये कहेंगे पुलिस प्रशासन से कि जो ये संबंधों के दम पे ये देश यहाँ तक पहुँचा है शिक्षा के, इसे ख़राब ना करें, पहले जांच करें। हमारे पहली शर्त होती है जब विद्यालयों में एडमिशन होता है कि हम बच्चे के पहले माँ बाप हैं। पूरी पढ़ाई की जिम्मेदारी हमारी है, संस्कार की जिम्मेदारी हमारी है, उसका होमवर्क करवाना हमारी जिम्मेदारी है, उसे हर अच्छी बुरी चीज़ से बचाना हमारी जिम्मेदारी है। लॉकडाउन जैसी स्थितियों में नए व्यवस्था में हमने लाखों बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन दी है। उसके बाद में इंसिडेंट होते हैं, घटनाएं होती हैं। अभी हमारे मेरठ में हमारे पांच कांवड़िया एक्सपायर हो गए बिजली की लाइन में वो आके, क्या उसके लिए कोई रिस्पॉन्सिबल है? कोई गिरफ्तारी हुई? नहीं हुई ना सर। क्यों? क्योंकि जांच का विषय था। इसलिए हम कहते हैं पहले जांच करें और इस तरह का काम ना करें कि ये एजुकेशन की व्यवस्था ठप हो जाए। और हम आपको एक बात और बताते हैं, ये योद्धा लोग होते हैं, बीपी शुगर की दवा खा के विद्यालय चलाते हैं। अगर ये व्यवस्थाएं इस तरह से चलती रही तो ये बहुत जल्द ये शिक्षा की व्यवस्था पूरी तरह से चौपट हो जाएगी और तब पता चलेगा कि इस शिक्षा को हम कहाँ लेके गए थे और आज हमने कहाँ पहुँचा दिया है। स्कूलों के पास पैसा नहीं है, वो योद्धा है, अपनी स्थितियाँ बताते नहीं हैं। तो हमारी ये रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट है पूरी तरह से, हमने डीएम साहब को भी बोला है कि इस पर पॉजिटिवली आप शासन को अवगत कराएं कि बहुत रोष है विद्यालयों में, और अगर इस तरह का रहा हमारे प्रिंसिपल को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, शिक्षक को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जो संस्कार देते हैं, जो बच्चों का जीवन बनाते हैं, कौन आगे बोलेगा, कौन संस्कार की बात करेगा। हम आप लोगों के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि आप लोग हमारी बात को मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाएं, प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाएं, शिक्षा मंत्री को पहुंचाएं, और हम अपने पूरे परिवारों से जो पेरेंट्स हैं उनसे कहें कि हम आपके भाई हैं और हम पहले अभिभावक हैं, बाद में विद्यालय चलाते हैं।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Firstbyte.tv. नमस्कार।
फर्स्ट बाइट की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, मेरठ।